हेलो, वेलकम टो आटनिक चैनल, हम आपको फैब्रिक पर इस्प्रे पिंटिंग किस तहां से इजी स्टेप से कर सकते हैं, वो तरीका बताएंगे, तो इसके लिए चाहिए हमें कपड़ा, और कपड़े के नीचे एक पॉलेथिन बिछाने के लिए, जिस भी कपड़े पर हम पेंटिंग कर रहे हैं, उसके नीचे एक पहले पॉलेथिन बिछा लिजेए, और उसके अंदर लगेगा ब्रश, जो भी कलर से हम पेंटिंग कर रहे हूं कलर, स्पून, टूथ ब्रश, और डिजाइन बनाने के लिए हमें लगेगा एक ब्लेट, एक तो हमको इसा शेप रखकर आउटसाइड कर लें पूरा, और एक डिजाइन के अंदर भी होती है, तो अंदर बनाने के लिए आपको पहले ऐसा एक पॉलेथिन चाहिए, केरी बेक का पॉलेथिन भी चल जाएगा, ट्रांस्परेंट ले तो जात अच्छा है, उसमें पहले इसस तरह से दिजाइन को कट कर ले यह इजी स्टेप है इस तरह से डिजाइन एक बार बनाने के बाद में आप बहुत सारी पेंटिंग एक साथ कर सकते हैं इससे इस तरह डिजाइन बनाने के बाद में यह वाला हमने एक डिजाइन बना के रखा है पुरा तो इससे हम आपको बताएंगे तो जहां पे भी आपक यह डिसाइन बनाना है, पहले उसे कपड़े को पिछा कर और उसे पैसे कर के डिसाइन को इसथा करोड़ीजिए डेंडी, फेपरिक कल geography कंप के स्पून में निकाल लीजिए तो इस प्रेक्स आप है इस स्था पोड़ा लैजीता करकूं असपून में रगा लेजिए ये करने के बाद में हम पूद ब्रश को इसके अंदर डिप करेंगे इस तरह अच्छे से, ये डिप हो गया पूरा, अब हमें जहां पे भी पेंटिंग करना है, उस जगा पे स्पोन और ये ब्रश को उस डायरेक्शन में रख कर, हम ये इस तरह से, इस तरह से करते जाएंगे, इसमें कलर लेते जाएं और करते जाएं, इस स्पून से करने से ये फाइदा होता है, कि हमारा हाथ खराब नहीं होता और इसमें जो इक्वल, इसकी जो डिजाइन हो, अच्छी इक्वल बनती इसकी बिल्लिया, पहले अच्छी तरह डिप कर लें, और फिर इसे इस तरह से डिजाइन को कम्प्लेट कीजिए, और इससे एक बात और ध्यान रखिए, कि जो साइड वाला पॉर्शन है, जहां हमें स्प्रे नहीं करना है, तो उसे आप पेपर से ढख देजिए, यह देखे, कितना खुबसूरत बनता है, इस तरह से स्प्रे पिंटिंग बनाई जाती है, तो इसे आप बेट शीट पर, कुशन पर, और चीज़ पर ट्राइ का सकते हैं, थैंक यू पर वाचिंग मा इस वीडियो, कितने हैं, उसे बनel, और यह को उंग कितना है आपल, कित वेज़ तो झाल in अगट जाती है जड़ाँ,